Welcome to my channel code story with Mike. तो आज अपने Binary Tree के Playlist का वीडियो नंबर 40 करने जा रहे हैं, Leetcode 543। देखो मार्क्ड इजी है, बट ये, ये क्वेश्चन बहुत सारे दूसरे क्वेश्चंस का बुनियाद है। अगर इस तरह ये क्वेश्चन बनाना सीख जाओगे तो ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन हैं जो आप बना पाओगे आसानी से, ठीक है। तो अगर जिनको ईजी नहीं लग रहा है उसके लिए भी हम ईजी बना देंगे, कोई टेंशन नहीं है। बहुत आसानी से सिंपल सा स्टोरी लिखेंगे और उससे हमारा प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। Diameter of binary tree, given the root of a binary tree, return the length of the diameter of the tree. ठीक है, रूट दे रखा होगा, Diameter ऑफ द ट्री निकाल के बताना है। ठीक है, अब Diameter ऑफ द ट्री कैसे डिफाइंड है? It is the length of the longest path between any two, two nodes in a tree. कोई भी दो नोड उठा के देख लो इसमें, और लॉन्गेस्ट पाथ उसमें जो होगा वही आपका आंसर होगा। This path may or may not pass through the root. ठीक है, ये ज़रूरी पॉइंट है। ज़रूरी नहीं कि वो पाथ रूट से ही पास होना चाहिए, है ना, वो किसी भी दो नोड्स के बीच में पास हो सकता है। The length of a path between two nodes is represented by the number of edges between them. ठीक है, जैसे मान के चलते हैं, मैं अगर आपसे पूछूँ कि ये 4 से लेकर 3 तक का पाथ, अ, निकालो, तो एक एज हो गया, दो एज हो गया, तीन एज हो गया, है ना। तो नंबर ऑफ एजेस जो है ना उसी को Diameter बोल रहे हैं लोग। ओके, नंबर ऑफ नोड्स नहीं काउंट करना, नंबर ऑफ एजेस 1 2 3, तो Diameter इसका 3 है, क्योंकि इससे बड़ा एज आप ढूंढ ही नहीं सकते, इससे बड़ा पाथ आप ढूंढ ही नहीं सकते। इसका आउटपुट भी देखो 3 है। देखो को, को, इससे बड़ा आप ढूंढ पा रहे हो क्या? नहीं। देखो 4 से अगर 5 भी जाओगे ना, 4 से उठे 2 पे गए, 5 पे गए, तो 2 ही एज मिला आपको। या तो 4 से 1 जाओगे, अभी भी 2 ही एज मिला। 4 से 3 जाओ, 1 2 3, है ना, 3 एज मिल गया। इसलिए इससे बड़ा आपको Diameter नहीं मिल पाएगा। और इस Diameter में कौन दो नोड्स हमने चुना, 4 को चुना और 3 को चुना, और इनके बीच का पाथ जो है इसमें 3 एजेस है, तो ये हमारा सबसे बड़ा Diameter है। और एक और आंसर हो सकता है 5 2 1 3, है ना, 5 से 2 गए, 2 से 1, 1 से 3, तो देखो एक एज, दो एज, तीन एज, ठीक है। तो इसका आंसर इसीलिए 3 है। यहाँ तक क्लियर हो गया। अब इसका थॉट प्रोसेस देखते हैं। देखो सिंपल सा, देखो रिकर ट्री एक रिकर्सिव डेटा स्ट्रक्चर है, तो रिकर्शन या फिर स्टोरी नहीं लिखा तो उसके फिर आपने क्या किया, राइट। मतलब जनरली ट्री में रिकर्सिव अप्रोच लिखना ही बेस्ट अप्रोच होता है। तो हमें सिंपल सा कहानी बनाना है, स्टोरी बनाना है, और बस हमारा काम एकदम ईजिली और बहुत क्लीन तरीके से हो जाएगा। देखो ध्यान दो यहाँ पर, ये हमारा एग्जाम्पल है। इस एग्जाम्पल में आने से पहले मैं आपको बहुत बेसिक सा एक चीज़ बताऊंगा। देखो, और ये बेसिक चीज़ बहुत सारे क्वेश्चंस में यूज़ होगा आपको। जैसे मान के चलो for every any given node, क्योंकि क्वेश्चन में दे रखा है कोई भी नोड हो सकता है, तो मेरे ये मेरा कोई रैंडम नोड है, ठीक है, मान लेते हैं नोड 1 है। अब देखो ध्यान दो, इसका लेफ्ट चाइल्ड हो सकता है, इसका राइट चाइल्ड हो सकता है, हो सकता है ये रूट ना हो, ये नोड 1 जो है हो सकता है रूट ना हो, तो मतलब ऊपर एक एज होगा, कहीं ऊपर रूट होगा, है ना, कहीं ऊपर रूट होगा, मान के चलते ये रूट है। तो अब एक बात बताओ, अगर इस नोड की बात करें, ये जो नोड वन है इसकी अगर बात करें, तो अगर रूट होता ही नहीं ऊपर, तो देखो लॉन्गेस्ट Diameter क्या होता। ये नोड वन, ये जो बंदा है ये बोलता है कि हाँ भाई ठीक है, लेफ्ट साइड में जितना बड़ा एज है, एज वाला पाथ है वो निकाल के ले आओ, उसका नाम दे देते हैं लेफ्ट, कि लेफ्ट साइड में मैक्सिमम इतने एजेस हैं, एजेस वाला पाथ है। और नोड वन बोलता है कि राइट साइड से भी निकाल के ले आओ, रिकर्शन को बोल देता है, रिकर्शन हमारा टेंशन दूर कर देगा, वही मेरा काम करेगा। तो अब नोड को क्या लग रहा है ना, नोड वन को, कि ये जो पाथ है ना, Diameter जो है सबसे बड़ा Diameter, इसके थ्रू पास हो रहा है, मतलब Diameter कुछ ऐसा है, है ना। यहाँ पर कोई नोड रहा होगा जिससे मैक्सिमम पाथ ये आया, और यहाँ नो, कोई नोड रहा होगा जहाँ पर ये ख़त्म हुआ, ठीक है। तो एक तो ये आंसर हो सकता है कि हाँ सही में यही मैक्सिमम मेरा Diameter हो, सही में यही Diameter हो, सही में सबसे बड़ा यही पाथ हो, ठीक है। तो इस पाथ पर आप ध्यान दो, लेफ्ट से जो मैक्स मिला वहाँ से मैं नोड वन पर आया, फिर वहाँ से राइट चला गया, ठीक है। तो इसका पाथ, तो इसका नंबर ऑफ एजेस कितना होगा, लेफ्ट में जो मैक्सिमम नंबर ऑफ एजेस था प्लस राइट में मैक्सिमम नंबर ऑफ एजेस था। तो एक तो लग रहा है कि ये आंसर हो सकता है, तो ये मेरा पॉसिबल आंसर हुआ, ठीक है। बट मैंने आपको बताया ना कि हो सकता है कि ऊपर भी आ, मेरे आ, और नोड्स हों और ये रूट ना हो, ठीक है। तो एक तो पॉसिबल ये था कि नीचे ही मेरा Diameter मिल जाए मुझे, नीचे ही नीचे, ऊपर जाने की ज़रूरत ही ना पड़े, ऊपर जो रूट है या जो भी ऊपर नोड्स है वहाँ जाने की ज़रूरत ही ना पड़े, नीचे ही मुझे ये एक एक आंसर मिल जाए, हो सकता है ये बेस्ट आंसर हो। तो मैं इसको पॉसिबल आंसर मार्क तो ज़रूर कर दूंगा कि हो सकता है सबसे बड़ा मुझे पाथ यहीं पर मिल जाए, नीचे ही नीचे, जो कि इस नोड से पास होता हुआ जाए, लेफ्ट इस नोड पर गया फिर राइट में कहीं पर मिल गया, ठीक है। बट ये तो मैंने एक पॉसिबल आंसर मार्क कर दिया, बट हमें ऊपर जाके चेक करना पड़ेगा ना कि हो सकता है ऊपर भी मुझे और बड़ा पाथ मिल जाए, है ना। तो उसके लिए मैं क्या करूँगा, ऊपर अब जो जो भी नोड ऊपर होगा, मान लेते हैं ऊपर कोई रूट था, मान लेते हैं रूट या ऊपर कोई भी नोड है, तो उसके लिए सबसे बड़ा पाथ कौन होगा। देखो उसके लिए तो पाथ होगा एक तो ये ये वाला एज, ये वाला एज, और या तो देखो ग्रीन से बना, इससे बनाता हूँ, उस रूट के लिए ऊपर जो नोड है उसके लिए सबसे बड़ा Diameter या तो ये हो सकता है पहला ऑप्शन, या तो ये हो सकता है दूसरा ऑप्शन, ग्रीन वाला या तो पिंक वाला। तो ऑब्वियसली इन दोनों में से जो बड़ा होगा वही चुनेगा वो रूट, है ना। तो देखो अब अब इसका मतलब ये देखो, ये तो कांस्टेंट है ना, ये वाला पाथ तो कांस्टेंट है, ये वाला। तो अब इन दोनों में से बड़ा कौन होगा, जब ये बड़ा, जो दोनों में से जो भी बड़ा हो, लेफ्ट में ज़्यादा नंबर ऑफ एजेस है या राइट में ज़्यादा नंबर ऑफ एजेस है, तो मैक्सिमम जो होगा वही होगा, है ना। जो दो लेफ्ट और राइट में जो भी मैक्सिमम होगा, मतलब मैं बोल रहा हूँ maximum of left comma right दोनों में से जो भी मैक्सिमम, और ये वाला एक एज तो हो गई होगा क्योंकि वो रूट तक जा रहा है ना, ठीक है। तो यहाँ पर प्लस वन कर दिया, तो एक ये एक ये कैंडिडेट है, है ना। तो ये maximum of left comma right कौन देगा इस रूट को? इस रूट को maximum of left comma right कहाँ से पता चलेगा? भाई ये देगा, इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। तो इस नोड वन की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि ये ऊपर कि ये पहले देखो, नोड वन की दो रिस्पॉन्सिबिलिटी है। पहला ये कि अगर उसको लगता है कि वो आंसर है तो वो आंसर अपडेट कर देगा कि हाँ मुझसे ही Diameter पास होता हुआ जा रहा है, लेकिन अगर मैं आंसर नहीं हूँ, मुझसे भी बढ़िया आंसर अगर मिल सकता है, तो ये ऊपर वाले को भेज देगा कि देख भाई maximum of left comma right मैं तुम्हें भेज दे रहा हूँ, maximum of left comma right तुम्हें भेज दे रहा हूँ, एक बार चेक करना तुम और बड़ा आंसर ला सकते हो कि नहीं, ठीक है। तो maximum of left comma right इसने भेजा और प्लस वन करके भेजा, क्यों? क्योंकि देखो प्लस वन करेगा तो ये वाला एज भी काउंट हो जाएगा ना। तो ये रूट को क्या भेज देगा, देखो रूट को ये ये भेज देगा maximum left comma right plus one, plus one क्यों? क्योंकि ऊपर से ही तो आया ना, ये ये नोड ऊपर से ही तो आया, तो एक एज ये भी तो काउंट करना पड़ेगा हमें, ठीक है। तो ये दो पॉसिबल आंसर्स हो सकते हैं और ये सवाल हमें हर नोड से करना है, हर एक नोड से, ठीक है। तो अब यहाँ पर आते हैं, सेम सवाल मैं करता हूँ हर नोड से। जैसे मान लेते हैं ये तो रूट है, ठीक है, तो रूट को तो कोई टेंशन ही नहीं होता। ट्री में क्या होता है, मैं आँख बंद करके बोल देता हूँ भाई लेफ्ट साइड से आंसर लिया, राइट साइड से आंसर लिया, मैं देख लूँगा, ठीक है। तो फिर यहाँ पर रूट आ गया रिकर्सिवली मान के चलते हैं, ठीक है। तो अब एक चीज़ ध्यान दो, आ, फिर ये रूट यहाँ आ जाएगा, तो इसका तो कोई है ही नहीं ना। अभी देखो ध्यान दो, रिकर्सिवली मैं यहाँ पर हूँ अभी, ठीक है। इसका ना लेफ्ट चाइल्ड है ना राइट चाइल्ड है, तो इसका लेफ्ट क्या हो जाएगा, zero number of edges, right क्या होगा, ज़ीरो नंबर ऑफ एजेस। तो इस फोर को लग रहा होगा कि यही आंसर है, मतलब लेफ्ट साइड से ये फोर पर गया, फोर से राइट साइड में एक एज गया, तो इसको क्या लग रहा है कि आंसर क्या है कि लेफ्ट प्लस राइट, तो आंसर आ गया ज़ीरो, ठीक है। बट ये तो अपने हिसाब से आंसर इसने निकाल दिया कि हो सकता है Diameter मुझसे पास होता हुआ जाए, तो उसका आंसर लेकिन ज़ीरो आ रहा है। बट ये रिटर्न क्या करेगा टू को, ये टू को रिटर्न कर देगा maximum of left comma right plus one. Maximum of left comma right क्यों किया? क्योंकि ऑब्वियस सी बात है ऊपर जो नोड होगा तो उसके लिए पाथ कुछ ये होगा या तो ये होगा, लेफ्ट या तो राइट में जाएगा, है ना। तो दोनों में से जो बड़ा है वो फोर उसको बता देगा कि भाई max of left comma right मैं आपको भेज रहा हूँ और प्लस वन करके भेज रहा हूँ, क्यों? क्योंकि ये वाला एज भी कवर करना है हमें, है ना, ठीक है। तो इसने भेज दिया zero maximum of zero comma zero plus one, तो यहाँ पर टू के पास लेफ्ट में वन आया, है ना, क्योंकि टू ने लेफ्ट रिकर्शन कॉल मारा था और इस फोर ने उसको ल, ल, दिया कि भाई यहाँ लेफ्ट साइड में फोर टू को बोल रहा भाई तेरे लेफ्ट साइड में मैक्सिमम एज इतना ही है, मैक्सिमम पाथ वाला एज इतना ही है, ठीक है। सिमिलरली टू यहाँ पर राइट साइड में भी कॉल किया होगा इसने जब रूट यहाँ पर आया होगा तो, तो फाइव के साथ भी वही है ना, लेफ्ट साइड में ज़ीरो और राइट साइड में ज़ीरो है, तो फाइव भी वैसे ही रिटर्न कर देगा maximum of left comma right plus one, ठीक है, max of left comma right plus one, तो लेफ्ट ज़ीरो है, राइट भी ज़ीरो, प्लस वन हो गया, वन यहाँ पर, तो इसको राइट में क्या मिल गया, वन मिल गया यहाँ पर, ठीक है। अब देखना, ध्यान देना, फिर से सेम कहानी होगा। अभी मैं इसको इरेज कर रहा हूँ। अभी देखो मैं करंटली टू पर हूँ, टू को लेफ्ट से एक एज मिल गया है कि सबसे बड़ा एज लेफ्ट साइड में एक ही है, और टू को राइट से एक एज मिल गया है, सबसे बड़ा एज है वहाँ राइट में वन ही है। अब टू को दो चीज़ें करनी है। पहला चीज़ कि अगर टू ही आंसर होता तो, मतलब आंसर यही होता तो ये वाला पाथ, ठीक है। तो टू क्या बोलता कि हाँ भाई आंसर हो सकता है, अ, लेफ्ट प्लस राइट हो, तो लेफ्ट प्लस राइट यहाँ कितना आ रहा है, दो आ रहा है। बट हाँ देखो अभी मेरा रिजल्ट में ज़ीरो था, तो अब वैसे एक बेटर आंसर मुझे मिला, तो मैंने रिजल्ट को अपडेट तो कर दिया कि ये एक पॉसिबल आंसर है, ये वाला पाथ जो ग्रीन से मैंने मार्क किया है। बट ये ऊपर जाएगा और ऊपर वाले को बोलेगा कि भाई देख, अ, मैंने तो दो आंसर, मुझे मेरे हिसाब से लग रहा है दो आंसर है क्योंकि मुझसे वो पास हो रहा था, मैंने उस पाथ का आंसर निकाला है। अब ये ऊपर वाले को बोलेगा कि मैं तुम्हें बेस्ट आंसर दे देता हूँ अपने साइड से, ठीक है। तो एक ये एज हो गया, ये एज का एक काउंट वन हो गया प्लस, और वन को, वन का पाथ कहाँ जा सकता है, ब्लू से मार्क करता हूँ, या तो इधर जा सकता है या तो इधर जा सकता है, है ना। तो टू के लेफ्ट साइड में बड़ा है या राइट साइड में बड़ा है, जहाँ पर ही बड़ा होगा उधर ही वन का पाथ जाएगा, है ना। तो वही यहाँ पर हम लोग करते थे, maximum of left comma right, है ना। तो टू ने क्या किया, maximum of left comma right plus one भेज दिया, प्लस वन इसके लिए भेजा, ठीक है। तो वन के लेफ्ट में क्या आ गया देखो तो, अ, वन टू आ गया ना, one plus max of one comma one, ठीक है। यहाँ तक क्लियर है, तो बढ़िया। अब ये हो गया इसका, ठीक है। और अब आते हैं कि जब रूट यहाँ पर आया तो ऑब्वियसली इसने राइट साइड भी कॉल किया होगा, ठीक है। तो अब रूट यहाँ पर आया, ओके। अब देखो ये थ्री क्या है, थ्री के लेफ्ट में कुछ नहीं है, राइट में कुछ नहीं है, तो इसका लेफ्ट और राइट जीरो है, तो इसने max of left comma right plus one भेज दिया इसको, ठीक है। तो यहाँ पर राइट में वन आया, ठीक है। अब देखो इससे भी सेम सवाल करेंगे, है ना, रूट से भी सेम सवाल करेंगे, बोलेंगे कि भाई, तो रूट बोलेगा कि देख यार मेरे हिसाब से आंसर आ, आ, क्या आ सकता है कि जो Diameter है वो ऐसे मुझसे पास हो जाए, मतलब लेफ्ट प्लस राइट हो जाए, लेफ्ट प्लस राइट। तो देखते हैं इसकी वैल्यू क्या है, दो प्लस एक तीन हो गया, जो कि रिजल्ट से बड़ा आंसर है, तो तीन मैंने अपडेट कर दिया। या फिर मैं क्या करूँगा, अगर मेरे ऊपर कोई नोड होगा तो मैं उनको रिटर्न कर दूंगा maximum of left comma right plus one. अगर मान के चलते हैं यहाँ पर सही में कोई, अ, नोड होता यहाँ पर, अगर सच में कोई होता यहाँ पर नोड, तो उसको ये वन क्या रिटर्न करता, खुद सोचो।
उसके लिए तो बेस्ट पाथ ये वाला होता ना, इधर वाला होता, ना कि इधर वाला, है ना, लेफ्ट साइड वाला, राइट साइड वाला पाथ नहीं होता, ठीक है। तो वन उसको ऊपर वाले को क्या रिटर्न करता, maximum of left comma right, दोनों में मैक्सिमम कौन है, लेफ्ट साइड वाला पाथ, यानी कि ये वाला पाथ बोलता कि ये पाथ में आप जाना। वन जो है अपने रूट को बोल रहा है कि आप लेफ्ट वाले पाथ में जाना मेरे, तो इसीलिए मैक्सिमम लेफ्ट कॉमा राइट भेजा उसने टू, है ना, लेफ्ट कॉमा राइट का मैक्सिमम क्या है, टू है, प्लस वन क्यों भेजा, क्योंकि ये, ये वाला पाथ ऐड करना है ना, प्लस वन, ठीक है। तो इस रूट के लिए मैक्सिमम Diameter तीन हो जाता है ना, ठीक है। अब देखो यहाँ तक तो हमने बहुत अच्छे से स्टोरी बना ली और समझ में भी आ गया, और I am pretty sure कि आप वीडियो बंद भी करके आप कोड खुद से कर सकते हो। बट याद रखना ये जो मैंने डायग्राम सिखाई ना आपको, ये वाला, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, है ना, कि हर नोड में आपको क्या सवाल करना है, हर नोड की क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है। इस नोड की दो रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि खुद को कंसिडर करके एक आंसर निकाल लेना और रिजल्ट में डाल देना अगर वो अच्छा आंसर है तो, और ऊपर वाले को बेस्ट देना ताकि ऊपर वाले को अगर आंसर निकालना पड़े तो वो बेस्ट आंसर निकाल सके, ठीक है। यहाँ तक क्लियर है? समझा है, जो कहानी सुनी उसको पॉइंट में कन्वर्ट करना कोई बड़ी बात नहीं है। सबसे पहले आप रूट पे खड़े रहोगे उस वक्त, ठीक है, तो आपका क्या फ़र्ज़ बनता है कि आप लेफ्ट साइड रिकर्शन मारो और बोलो कि भाई लेफ्ट साइड का मैक्सिमम नंबर ऑफ एज निकाल ले आना। फिर वो आप बोल दो कि राइट साइड से भी मैक्सिमम एज है वो निकाल ले आना। तो आपने क्या किया, रूट के लेफ्ट में रिकर्सिव कॉल मार दिया और रूट के राइट में रिकर्सिव कॉल मार दिया। बाकी अब टेंशन रिकर्शन का है, वो मेरा काम कर देगा, मैंने बस कॉल कर दिया आंख बंद करके। इसी को याद करो, मेरे रिकर्शन एंड कंसेप्ट्स के क्वेश्चंस के प्लेलिस्ट में मैं बताता हूँ, इसी को ट्रस्ट बोलते हैं, रिकर्शन लीप ऑफ फेथ, है ना। मैं फेथ कर रहा हूँ, ट्रस्ट कर रहा हूँ कि रिकर्शन ना ये सॉल्व, ये मेरा करेक्ट लेफ्ट ले आएगा, करेक्ट राइट ले आएगा, है ना, मैक्सिमम ही नंबर ऑफ एजेस लेकर आएगा वो, ठीक है, ओके। इसके बाद मैंने क्या बोला कि हाँ एक रिजल्ट नाम का वेरिएबल बना लेंगे जिसमें मैं अपडेट करता रहूँगा बेस्ट आंसर। तो स्टार्टिंग में इंट मिन रख लेते हैं क्योंकि मुझे मैक्सिमम चाहिए। इंट मिन एक वेरिएबल रख लेंगे, ग्लोबल रख लेंगे या तो फिर इसको बाय रेफरेंस पास करते रहेंगे ताकि इसी को अपडेट करते रहें। अब देखो, अब हर रूट पे आपको दो चीज़ें करनी है। पहला कि हो सकता है वही रूट मेरा आंसर हो, तो मैं रिजल्ट में अपडेट करने की कोशिश करूँगा। Result is equal to maximum of result comma left plus right, मतलब Diameter मुझे लग रहा है वो है कौन, जो लेफ्ट से आया, ये करंट रूट पर रुका और राइट पे चला गया, ये वाला, ठीक है। बट ये तो मतलब मैंने अपडेट करने की कोशिश की यहाँ पर, अगर बड़ा बढ़िया आंसर होगा तो रिजल्ट में अपडेट हो जाएगा। लेकिन अगर मेरा फ्लो जब मैं रिकर्शन से लौटूंगा, ऊपर जाऊंगा, तो मेरा फ़र्ज़ बनता है कि मैं उनको क्या रिटर्न करूं, मैक्सिमम ऑफ ये लेफ्ट और ये राइट से जो भी मैक्सिमम मिला था मुझे, left comma right plus one, क्यों? क्योंकि ये एज से मैं ऊपर जाऊंगा, रिकर्शन अभी ऊपर जाएगा, प्लस वन, क्योंकि ये एज भी काउंट करना है मुझे ताकि मैं ऊपर वाले नोड को बता सकूं, है ना। ठीक है, तो बस यही तीन चार लाइन का कोड था और आपने कोड कर दिया। देखो, इसीलिए मैं बोलता हूँ रिकर्सिव ट्री को समझा करो। यहाँ पर एक फ्लो, एक फ्लो बना, थोड़ा पेशेंस रखो और एक ड्राई रन तो मारो। यहाँ पर आप रूट पे खड़े हो, है ना, फिर नीचे तक गए, फिर यहाँ पर बेस केस में आपने क्या किया, है ना, क्या रिटर्न करना है ऊपर, तो ये चीज़ें किया करो तो आपको थोड़ा पेशेंस भी डेवलप होगा ड्राई रन करने का और आपका लॉजिक और भी बिल्ड होगा। फिर आप खुद से स्टोरी, खुद से चीज़ें बना पाओगे। हो सकता है कि आप अभी एक और स्टोरी बना दो जिससे ये आंसर बन सके, और भी कुछ कुछ डिफरेंट तरीके हैं इसको कोड, कोड करने के, बट ये सबसे सिंपलेस्ट तरीका है। ठीक है, तो चलो कुछ नहीं है, इसका टाइम और स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी भी अगर देख लो बहुत सिंपल है। टाइम कॉम्प्लेक्सिटी क्या है, ओ ऑफ एन होगा, where N is equal to number of tree nodes, क्योंकि इतने ही नोड्स पे हम हर एक नोड में एक बार विजिट कर रहे हैं। और स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी क्या होगा, हमने अलग से कोई ऑक्सिलरी स्पेस नहीं लिया है, तो ऑक्सिलरी स्पेस की अगर बात करें तो ओ ऑफ वन है वो, अलग से कहाँ कोई स्पेस लिया आपने। लेकिन हाँ, हम रिकर्शन कॉल कर रहे हैं तो रिकर्शन का सिस्टम का स्टैक का हम स्पेस ज़रूर लेंगे। और वो याद करो क्या होता था, रिकर्शन में हमेशा मैक्सिमम जो डेप्थ होता है ट्री का उतना ही टाइम स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी लगता है रिकर्शन का। तो मैक्सिमम डेप्थ यहाँ पर एन होगा, है ना, वर्स्ट केस में। ठीक है, तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ O of depth of the tree, maximum depth max of the tree. ठीक है, यहाँ तक क्लियर हो गया। तो I hope I was able to help. जल्दी से अब कोड करते हैं, इसको फिनिश करते हैं। कोड करते हैं और इसको फिनिश करते हैं। सबसे पहले मैंने क्या बोला, अच्छा हाँ, अगर मेरा ट्री ही एम्प्टी है, मतलब नॉट ऑफ रूट का मतलब क्या होता है कि रूट ही मेरा नल है, अगर ऐसा है तब तो कोई Diameter हो ही नहीं सकता, राइट, है ना। रिटर्न ज़ीरो कर देना इसको। फिर मैंने क्या बोला था कि एक ग्लोबल वेरिएबल या तो एक वेरिएबल बना लेंगे जिसमें मैं अपना रिजल्ट अपडेट करता रहूँगा। ठीक है, और सिंपल सा मैं एक फंक्शन कॉल कर दूंगा सॉल्व, उसमें रूट भेज दूंगा और रिजल्ट को अपडेट करने के लिए रिजल्ट भेजता रहूँगा। रिटर्न लास्ट में रिजल्ट ही करना है मुझे। ठीक है, अब मैं क्या करता हूँ, इंट सॉल्व लिखता हूँ जिसमें मैं क्या पास कर रहा हूँ, ट्री नोड एस्ट्रिस्क रूट और इंट एंड रिजल्ट। ठीक है, अब याद रखना इंट एंड रिजल्ट क्यों कर रहा हूँ, एम्परसेंड, क्योंकि रिजल्ट में जो भी अपडेट हो मैं चाहता हूँ वो यहाँ पर रिफ्लेक्ट हो जाए। ठीक है, तभी तो मैं उसको रिटर्न कर पाऊँगा। यहाँ पर रिकर्शन में कॉल करते हैं if left, sorry if left नहीं, इंट लेफ्ट सॉल्व कॉल कर दो रूट का लेफ्ट के लिए, इंट राइट कॉल कर दो रूट के राइट के लिए सॉल्व कॉल कर दिया। अब रिकर्शन का काम है, वो निकाल के ले आएगा लेफ्ट और राइट में मैक्सिमम जो नंबर ऑफ एजेस है, मेरा टेंशन नहीं है वो। अब मैं रिजल्ट में क्या अपडेट करूँगा, मैक्सिमम ऑफ रिजल्ट की जो भी वैल्यू थी लेफ्ट प्लस राइट। एक तो ये पॉसिबल आंसर है कि नीचे से एक एज आया, नंबर ऑफ एजेस आए, रूट करंट रूट पर आया और फिर राइट साइड चला गया, ऊपर गया ही नहीं। तो एक ये पॉसिबल आंसर है। लेकिन हाँ, अब जब मैं ऊपर भेजूंगा तो उनको मुझे बताना पड़ेगा कि max of left comma right, वो मैक्सिमम जो है वो मैं भेज रहा हूँ और प्लस वन करके भेज रहा हूँ आपको। ये मैंने आपको समझाया था अभी क्यों ऐसा भेज रहे हैं, राइट, ठीक है। तो चलो रन करके देखते हैं, we should be able to pass all the test cases. और कोई भी डाउट होता है raise in the comment section. यहाँ पर हमने क्या गलती की है, अच्छा हाँ, हमने बेस केस लिखा ही नहीं ना। आप रिकर्शन लिख रहे हो, बेस केस लिख ही नहीं रहे हो। लास्ट में क्या होगा, रूट नल के बराबर हो जाएगा, नल जब भी होता है तो रिटर्न ज़ीरो कर देते हैं हम लोग, राइट। क्योंकि देखो ना, नल रूट अगर नल है तो मतलब Diameter निकल ही नहीं सकता ना, तो Diameter भी ज़ीरो होगा, ठीक है। तो कोई भी डाउट होता है raise in the comment section, I will definitely try to help you out. See you in the next video, thank you.